हमारे घर में हर तरीके के काम होते हैं, चाहे छोटे हों या फिर बड़े काम हों, लेकिन अगर उनको करने का तरीका थोड़ा-सा समझ में आ जाए और छोटी-मोटी tips अगर हमें समझ में आ जाए तो काम बहुत आसान हो जाते हैं। स्वागत है आपका मेरे चैनल में, मेरा नाम है पूनम। कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो यहाँ सबसे पहले बात कर लेते हैं इस तरीके से जब भी हो जब भी हम कोई सीनरी वॉल पर हैंग करते हैं तो हम कुछ कील या नेल जो भी होते हैं वो लगाते हैं और साथ में कभी-कभी इस तरीके के जो हुक होते हैं ना वो लगाते हैं। तो नेल तो हम हाँ जो है ना आराम से लग जाते हैं, उसे हथौड़ी की मदद से हम लगा लेते हैं, लेकिन जो इस तरीके के हुक होते हैं ना सामान के साथ नीचे आ जाते हैं। तो कभी भी अगर इस तरीके के हुक यूज़ करें, एक तो मोस्टली ये टाइल्स वगैरह पे ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं और दूसरा जब भी इसको हम हैंग करें ना तो तभी के तभी उसका साथ में सामान ना लगाएं, थोड़ा सा वेट करें, एक दो घंटे बाद ही उसमें सामान हैंग करें, क्योंकि कई चीज़ें ऐसी होती हैं काफ़ी हैवी होती हैं और वो हुक के साथ ही नीचे आ जाती हैं। तो दो तीन घंटे तक या एक दो घंटे तक थोड़ा वेट करें, उसे पेस्ट होने दें अच्छे से, फिर उसके बाद ही कुछ उसमें हैंग करें। हमारे किचन में हर तरीके के container यूज़ होते हैं, चाहे वो छोटे-छोटे इस तरीके से प्यारे से क्यूट से हों या फिर बड़े-बड़े हों या फिर ड्रम हों। तो चलिए बात कर लेते हैं इन छोटे कंटेनर्स की। तो ये देखिए इस तरीके से दो तीन तरह के container है मेरे पास, लेकिन जो हमारे पास ये शहद आते हैं या फिर कोई हम सामान लेते हैं ना उसके साथ भी बहुत ही प्यारा एक container आता है। तो इसको फेंके ना, इसको कैसे ना कैसे यूज़ कर ले। तो अभी मैंने इस पर कोई कलर भी नहीं किया है, आप देख सकते हो ये हनी का है, तो अभी मैंने टैग भी नहीं हटाया है इसका। तो आप इसको किसी भी अपने मनपसंद कलर्स कर सकते हैं और देख सकते हैं कि विजिबल है कि मैंने इसके अंदर क्या रखा है। और साइज़ इतना अच्छा है कि पूरा इसमें ढाई सौ ग्राम जीरा आ जाता है। तो छोटे-छोटे कंटेनर्स होते हैं ना, इस तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये चॉकलेट बॉक्स है, ये भी बहुत अच्छे से यूज़ में आया हुआ है मेरे। तो पूरा जो ग्रीन टी है उसका पैकेट रखने के बजाय जितना मुझे यूज़ में होता है वो ग्रीन टी रख लेती हूँ, साथ में कुछ यहाँ पर कॉफ़ी के पाउच मैंने रखे हुए हैं। तो एयर टाइट हो जाता है, कोई भी चीज़ ख़राब नहीं होती है। अच्छा हाँ, अब बात कर लेते हैं इस तरीके से जो container हो उसका लिड खो गया है। तो देखिए लिड खो गया है तो वो बेकार नहीं हुआ है, उसको भी हम इस तरीके से जो हमारे पास ये देखिए छोटे-छोटे पाउच होते हैं उसको हम यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। तो अब आप बोलेंगे कि ये तो लिड नहीं है, लेकिन ये देखिए इस तरीके से अगर इसको फंसा के अगर रख दिया जाए ना तो ये देख सकते हैं इसमें विजिबल भी है और ये गिर भी जाएगा ना तब भी इसमें से कोई भी सामान बाहर नहीं आएगा। तो लिड खो भी जाए तब भी हम इसका इस तरीके से अपने सामान को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए यूज़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए इस तरीके से जब भी हम रायता बनाते हैं या कोई भी सब्ज़ी बनानी हो, हमें भुना हुआ जीरा जो होता है बहुत काम में आता है। तो जब भी ज़रूरत हो उसी समय करने से अच्छा है कि आप थोड़ा बहुत बना के पहले से रख लें, इससे क्या होगा, टाइम की बचत होगी। और मैंने अभी अभी रोटी बनाई है तो यहाँ पर तवा काफ़ी गर्म है, बस इसे मैंने थोड़ा सा लो फ्लेम किया है और अच्छे से जीरा भुन गया है। वही होता है ना, जब भी हमें कोई सामान चाहिए होता है, हम तभी के तभी अगर बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं, हाँ थोड़ा बहुत इस तरीके से बना के आप पहले से रख सकते हैं, जो कि रायता बना रहे हैं या सब्ज़ी बना रहे हैं तो फटाफट से आप निकाल के इसको यूज़ में ले सकते हैं। और भुना हुआ जीरा देखिए, हम लोग आजकल क्या करते हैं, मिक्सचर यूज़ करते हैं, है ना, ग्राइंड कर देते हैं उसको। लेकिन एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से, जब हम जीरे को पीसते हैं, चकला बेलन हो गया या सिलबट्टे से अगर आप करेंगे, इसके स्वाद में और उसके स्वाद में जो ग्राइंडर से होता है ना, काफ़ी अंतर होता है। और कभी भी आप इसको ग्राइंड ऐसे पीसे ना तो देखो बिल्कुल ना बारीक ना करें, थोड़ा सा दरदरा सा रखें तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और ये टेस्ट ना मैंने भी आ, अंदाज़ा किया है इसका कि इस तरीके से जब हम पीसते हैं और ग्राइंडर में पीसते हैं तो बहुत फ़र्क हो जाता है। उसमें कई बार क्या होता है, बहुत ज़्यादा बारीक हो जाता है तो वो टेस्ट भी नहीं आता है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से करने का। और होता ही है ना, हमारे मम्मी और दादी नानी के टाइम पे भी सब इसी तरह से चकला बेलन में ही जीरे को पीसा करते थे। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैंने पूरा जो है जीरा भून के पीस लिया है और देख सकते हैं, और बहुत अच्छी खुशबू आती है इस समय पे। एक और पाउडर मैं यूज़ करती हूँ, इस तरीके का बनाती हूँ, जिस कभी बनाऊँगी तो वो भी शेयर करूँगी आपके साथ। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा बचा हुआ था वो मैंने कप में रख दिया है, क्योंकि उसका मुझे बनाना है रायता, और इस तरीके से मैंने उसे container में रख दिया है। जब भी मुझे ज़रूरत होगी मैं उसे यूज़ कर लूँगी। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए, जब भी वैसे तो मोस्टली मैं घर में ही घी बनाती हूँ, लेकिन कई बार ऐसा होता है ना घी ख़त्म हो जाता है, तो यहाँ पे मैं लेके आई थी इस तरीके की एक पैकेट। तो जब भी हम घी पलट लेते हैं ना तो उसे ऐसे ही फेंके ना, जब भी हम रोटी बना रहे हैं ना तो उसे इस तरीके से आटे को इसमें लपेट लीजिए, अच्छे से मैश कर लीजिए। ये देखिए जिस तरीके से हम आटे को गूंथते हैं ऐसे कर सकते हैं। इससे जो इस टाइम वाली रोटी होती है ना बहुत सॉफ्ट बनती है, और जितना भी हमारा ये जो घी वेस्ट जा रहा है पैकेट में वो भी नहीं जाएगा। एक बार ज़रूर करके देखिएगा। और हाँ देखिए आटा पहले से गूंथा हुआ है, कम से कम पाँच दस मिनट उसको हो चुके हैं, और उसके बाद मैंने इसे घी में कर दिया है तो रोटी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनती है और ये पैकेट भी हमारा यूज़ में आ गया है।
तो देख सकते हैं आप आटा कितना सॉफ्ट लग रहा है, तो इमेजिन कर सकते हैं कि रोटियां कितनी सॉफ्ट बनी होंगी इससे। तो घी का पैकेट अगली बार से फेंके ना, पहले इस तरीके से आटा उसमें कर लें, उसके बाद फेंक सकते हैं। जब भी हम राशन चेंज करते हैं, मतलब container हमारा खाली हो जाता है, तो पूरी कोशिश करें कि container को वॉश ज़रूर करें। इससे क्या होता है ना, जैसे हमारा राशन कई बार होता है ना, कीड़े लग जाते हैं, आटे में कीड़े लग जाते हैं, चावल में कीड़े लग जाते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। अगर आप उसमें कोई दवाई भी ना डालें तब भी काम चल जाता है। क्योंकि मैं कभी भी अपने जो ये आटा हो गया, चावल हो गया, कभी भी इसमें कोई दवाई वगैरह यूज़ नहीं करती हूँ। बस मैं क्या करती हूँ, एक तो बहुत ज़्यादा राशन नहीं भरती हूँ और दूसरा जब भी मैं चेंज करती हूँ राशन तो यहाँ पर ना जैसे container खाली हो गया तो उसको ज़रूर वॉश करके अच्छे से बालकनी में धूप आई हुई होती है तो वहाँ पे मैं रख देती हूँ। तो दवाई की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इस तरीके से container धो के, सुखा के, पोंछ के अपना नया राशन इसमें रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने ड्रम को पोंछ लिया है और इसमें मैं राइस जो है पलट लूँगी। और हाँ, ये जो राइस बैग होते हैं ना बहुत ही काम के होते हैं और जो इनमें हैंडल होते हैं ये भी बहुत काम के होते हैं। आप मेरे चैनल पर विज़िट कर सकते हैं और भी वीडियोज़ हैं, मैं इनके ऑर्गेनाइज़र भी बनाती हूँ घर पे, तो एक बार ज़रूर देखिएगा। तो ये जो बैग होते हैं ना, राइस बैग, आटा बैग, इनको संभाल के रखिए, बहुत सारी चीज़ें इनसे बन जाती है घर में काम आने के लिए। तो इस तरीके से देखिए मैं राशन रखती हूँ जिससे कि ये ख़राब भी नहीं होता है। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए, जब भी हम करेले छिलते हैं ना तो आपने गौर किया होगा, गौर क्या होता ही है, इस तरीके से हम करते हैं ना तो हमारा जो नेल होता है ना थंब का, बहुत ज़्यादा उसमें पेन हो जाता है और कई बार तो नेल के अंदर भी ये जो उसके शीट्स होते हैं ना घुस जाते हैं। तो बहुत ईजी तरीका है। तो देख सकते हैं ये नाइफ़ होता है ना, छिलर होता है जो, जिससे पील करते हैं हम सब्जियों को, वो वाला नाइफ़ यूज़ कीजिएगा। आगे से काफ़ी नुकीला होता है और बहुत अच्छे से इसके जो शीट्स होते हैं ना वो निकल जाते हैं। तो जब से मैं इस तरीके से निकालती हूँ करेले के शीट्स, तो से मेरे नेल में बिल्कुल भी चोट नहीं लगी है, नहीं तो कई बार लगती थी ना तो बहुत दिनों तक दर्द भी होता था। तो आप भी ऐसा ही करें, ये वाला नाइफ़ यूज़ करें इस तरीके से करेले छीलने के लिए। तो वही है, नमक लगा के ऐसे रखिए और शाम को बनाएंगे ना तो फिर बिल्कुल भी करेले कड़वे नहीं होंगे। घर में देखिए सुबह से शाम तक हम सारे काम करते हैं तो थोड़ा सा टाइम होता है ना, थोड़ी सी क्रिएटिविटी होनी चाहिए, चाहे चैनल पे डालना हो मुझे ऑर्गेनाइज़र या फिर इस तरीके से देखिए diwali आने वाली है तो थोड़ी बहुत तैयारियां घर में हो ही रही हैं, तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा अपना टाइम लगा के थोड़ी बहुत चीज़ें बनाई हैं। तो अगर ये चीज़ें आपको अच्छी लग रही हैं, डेकोरेटिव आइटम है, पसंद आ रहे हैं तो एक बार चैनल पर ज़रूर विज़िट कीजिएगा। लास्ट वीडियो मेरा इसी का ही है। तो घर पे ही रखे सामान से मैंने ये चीज़ें बनाई हैं diwali में सजाने के लिए।
तो ये देख सकते हैं एक कूलर है और एक छोटी सी मटकी है, बहुत प्यारी लग रही है देखने में, है ना। तो होता ही है घर में जितने भी हमारे सामान होते हैं ना, चाहे कपड़े हो गए या फिर कोई छोटी-मोटी चीज़ें हो गई, उनको रीयूज़ करके अगर हम किसी अच्छे से यूज़ में ले लेते हैं तो हमें काफ़ी अच्छा लगता है और वो चीज़ भी अच्छे से यूज़ में आ जाती है। तो ये है मेरा आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा, tips कैसी लगी, प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलती हूँ ऐसी अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।